हलो स्टुडेंट, वेलकम टू शिक्षाद्यान स्टुडेंट, आज की जो वीडियो है, आज मैं आपको साइन्स कमपार्टमेंट एक्जामिनिशन की कैसी प्रिपेरिशन करनी है, वो बताऊंगा साइन्स के एक्जाम कब होना है, वो डिट शिट आ चुकी है, और जो लोग साइन्स के एक्जाम को क्वालिफाइं नहीं कर पाएते, उसमें फेल हो गएते, उनको वो एक्जाम दुबारा देना होगा मैंने मैक्स के लिए आपको कुछ टिप्स बताएं दे, अब ये जो वीडियो होगी, वो होगी साइन्स के बारे में, कि किस तरह से आपको अपने साइन्स के पेपर की प्रिपेशन करनी है तो first of all तो मैं आपसे कहूंगा सबसे पहले, साइन्स का जो एक्साम है, बहुत जादा डिफिकर्ड नहीं है, साइन्स सब्जेक्ट इस नौट इफिकर्ड, क्लास टेंट में जो चैप्टर्स, जो चीस लिबिस में आपको दी नहीं है, चैप्टर्स वो एजी है, तो ये confidence आपको रखना है अपने आप पे, कि अगर first time में आप नहीं कर पाए qualify, तो next time आप विल्कुल qualify करेंगे, क्योंकि passing marks कितने 33%, लेकिन मैं आपसे कहूंगा कि 33% का target नहीं करना, आपको जो target करना है more than 50% and 60-70% का ये आप target लेके चलें, क्योंकि अब जो है, सिर्फ आपको science का exam क preparation करनी है, तो आपकी जो पूरी concentration होगी, science पर होगी, तो आप easily अच्छे marks ला सकते हैं, अपना जो focus आपको रखना है, वो maintain करके रखना है अपने exam पर, ये नहीं सोचना, कि जो आपके classmates से जो pass हो गए हैं, अब उन्होंने 11th में admission ले लिया है, तो ये सब नहीं सोचना, because ये में रखे, आपका जो prime motive, prime goals होना चाहिए, वो exam को qualify करना है, मैं 40 marks का अगर paper देखूं, तो more than 40, बलके मैं कहूंगा 45 के around, जो out of 80 जो आपका paper आता है, वो बहुत ही जादा easy होता है, अगर आप plant way में पढ़ेंगे, अच्छे planning के साथ में, तो बिलकुल आप वो 40 में से out of 40 ल आप at least 20 तो लाही सकते हैं, लेकिन उसके लिए एक अच्छी planning, एक अच्छी preparation की जरूवत होगी, उसके बाद ये tension नहीं लेनी, कि वह मैं तो compartment आ गया, अब compartment का result जो है, वो august में आएगा, फिर मेरा 11 में admission कैसे होगा, school में admission मिलेगा, नहीं मिलेगा, तो ये सारी जो tension है, ये divert करेगी आपके mind को, और जैसा मैंने का कि focus बनाए रखना है exam के लिए, अब preparation करनी कैसे, तो preparation जो है, आपको करनी के लिए सबसे पहले, जो आपका course curriculum है, यानि कि जो आपका syllabus है, और NCRT, उस पर ही आपको रहना है, उससे जादा जो है, आपको नहीं पढ़ना है, हाँ, जो कुछ questions है, वो questions बिल्कुल आपको prepare करने है, अब वो questions मिलेगे कहां से, तो वो important questions देखने के लिए, शिक्षा भ्यान ने आपके लिए 10 sample papers को salt किया है, हमारी faculty, expert faculty ने वो sample paper prepare करे हैं, और अगर आप board का exam देखें, तो हमारे ही sample paper से आपको 90% questions जो हैं मिलेंगे, वो आप sample paper आपको prepare करने हैं, जिसके लिए आप हमारी app जो शिक्षा भ्यान की वो download कर सकते हैं, या website पर जाके भी आप उसे देख सकते हैं, शिक्षा भ्यान ने आपके preparation के लिए अभी हमने बिल्कुल free रखा हुआ है, इसके बाद problematic areas जो यानि जो chapters आपको ज़्यादा problem देते हैं, उन से help ले सकते हैं, उनके notes को use कर सकते हैं, तो notes भी आप महां से पढ़िएंगे, तो वो आपको बहुत ज़्यादा beneficial होगा, साथ ही teacher और friends जैसा मैं बता चुका हूँ, और easy chapter जो हैं, उन्हें पहले कर लिजे, या easy chapter के लिए time alert कर दीजे, कम से कम time, यानि 2-3 दिन में, क्योंकि timer भी आपके पास जादा नहीं है, exam सर पर हैं, तो 2-3 दिनों में वो easy वाले chapters जो ही कर लिजे, जैसे last के जो 3 chapters है, environment वाला chapters है, source of energy वाला chapter है, तो ये chapter थोड़े easy होते हैं, जल्दी कर सकते हैं, साथी human eye and colorful world है, वो भी easy एक chapter मैं कहूंगा, तो वो आप बहुत अच्छे से prepare कर सकते हूं, जल्दी prepare कर से, बाकी जो scoring आपके chapters हैं, जिव जादा marks वाले chapters हैं, जैसे light, reflection and reflection जो है, वो एक जादा marks का chapter है, वो आप अच्छे से prepare करें, उसके numericals, electricity के इंदर numerical सी जादा पूछे जाते हैं, ohms, la-based and other formulas ते आपके heating effect of electric करें, वहां से आप question prepare कीजिए, chemistry में अगर मैं कहूंगा, carbon in its compound काफी जादा marks का है, वो prepare करें, और easy वाला जो periodic tables वाला है, वो आप prepare करें, और बाकी भी जो chapters हैं, तो वो छोड़ने नहीं हैं, वो आपको करने हैं बाद में, लेकिन पहले जो mark fetching है और easy वाला है, वो कर दीजी, इसके बाद अगर बात करें, biology में तो coordination वाला chapter है, life process है, ये काफी जादा marks के chapters हैं, तो इन्हें अच्छे से prepare करें, बायों में जो last के chapters हैं, वो easy हैं, syllabus के अंदर, our environment वाला जो है, तो वो आप अच्छे से कर सकते हैं, easy chapter है, बट marks वोड़े कम है, लेकिन easy है, तो वो अच्छे से prepare करें, तो और आपको जो है, अपन study के अंदर लगाना है, तो time table prepare कर लीजे, कब आपको क्या करना है, हाँ, इस time table में last year के जो papers हैं, वो आपको शिक्षा वियां की website पर मिल जाएंगे, sample papers, और CBSE में जो ask किये गई question है, वो भी आपको शिक्षा वियां की website और app पर मिल जाएंगे, तो वहाँ जाकर देखिए, full mind होकर आपको अपनी preparation करनी है, अगर आप इस plan way में करेंगे, तो आप ना सिर्फ पास होंगे, बलके अच्छे mark से पास होंगे, और अगर कोई भी difficulty आती है, तो शिक्षा वियांद पर जाके आप भी mail कर सकते हैं, वहाँ पर हम आपकी difficulty को solve करेंगे, तो hope करता हूँ, आपक अच्छा अभ्यान का जो YouTube चैनल है, चुकि हम आपके लिए informative and tips and tricks सी वीडियो से लाते रहते हैं, different different exams के लिए, and finally, thank you for watching the video.